बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है the prologue, the prologue by Geoffrey Chaucer. आज की इस वीडियो में कैंटरबरी टेल का जो प्रोलॉग है उसके जितने भी रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि एक स्टूडेंट के माइंड में इस पोइम को, इस बुक को पढ़ते हुए आते हैं, वो सारे डिस्कस करेंगे। एंड में इसकी समरी और Analysis को देखेंगे। आज की इस वीडियो का मेन टॉपिक है सिर्फ the prologue. Canterbury tale के अंदर जितने भी पिलग्रिम्स हैं और उनकी स्टोरीज़ हैं उनको फोकस नहीं किया जाएगा, सिर्फ the prologue जो कि Geoffrey Chaucer का है, कैंटरबरी टेल के स्टार्ट के अंदर जो Geoffrey Chaucer ने दिया है उसको फोकस किया जाएगा। उससे रिलेटेड सारे क्वेश्चंस आज की इस वीडियो में मैंने डिस्कस करने हैं। पर आज की इस वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं यूट्यूब पे आपको अपना चैनल दिखा दूँ। Bs-English LITERATURE NOTES का यूट्यूब पे मेरा चैनल है जिस पे लिटरेचर और Linguistics के बहुत सारे टॉपिक्स मैंने अपलोड किए हुए हैं। कैंटरबरी टेल की अलहदा से प्लेलिस्ट बनाई हुई है जिसके ऊपर मैंने बहुत सारे डिफरेंट टॉपिक्स अपलोड किए हुए हैं। ईजिली आप यहाँ से करेक्टर, करेक्टर के इंपॉर्टेंट पॉइंट आराम से आप वीडियो देख सकते हैं, नोट्स भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब चलते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ जिसमें हमने सबसे पहले जर्नल प्रोलॉग को डिस्कस करना है। कैंटरबरी टेल क्या है? कैंटरबरी टेल एक किताब है और किताब पूरी पोइम की सूरत में है। जैसे एक पोइम लिखी जाती है, ये भी एक किताब सिर्फ पोइम की सूरत में लिखी गई है। इसको Geoffrey Chaucer ने लिखा है। जिस इंग्लिश को ये यूज़ करते थे उसको मिडल इंग्लिश कहते थे। और जब इन्होंने ये पोइम लिखी कैंटरबरी टेल, तो पोइम लिखने से पहले उन्होंने प्रोलॉग लिखा। किताब के शुरू वाले सफ़ात के अंदर उन्होंने 400 लाइनों का एक प्रोलॉग, जिसको इंट्रोडक्शन भी कहते हैं आजकल के ज़माने में, पहले इसको प्रोलॉग कहते थे, वो लिखा। अगर हम जर्नल प्रोलॉग की बात करें तो ये फर्स्ट पार्ट यानी कि स्टार्ट के अंदर कैंटरबरी टेल के अंदर आता है जो कि Geoffrey Chaucer ने लिखी हुई है। इसके अंदर वो इंट्रोड्यूस कराते हैं स्टोरी का फ्रेमवर्क के आगे किताब के अंदर क्या वो कहने वाले हैं, किस चीज़ को वो डिटेल में डिस्कस करेंगे। बताते हैं कि अप्रैल का महीना चल रहा है, अप्रैल के महीने के अंदर जो पिलग्रिम्स हैं यानी कि जो ज़ियारत पे जाने वाले ज़ायरीन हैं वो किसी के मज़ार पे जा रहे हैं, शरण पे जा रहे हैं, किसके? थॉमस बेकेट के, जो कि कैंटरबरी के एरिया में मदफन है। थॉमस बेकेट जो हैं एक शहीद हैं क्रिश्चियनिटी के अंदर और उनके मज़ार को, उनकी कब्र को विज़िट करने वाले जो ज़ायरीन होते हैं उनको पिलग्रिम्स कहते हैं। और वो मदफन किस जगह पे हैं, किधर दफन है, उनकी कब्र किधर है, कैंटरबरी के एरिया के अंदर है, तो वहाँ पे सारे जा रहे हैं। अब इस तमाम स्टार्ट से लेकर आखिर तक जाने के सफ़र को जो नैरेटर है यानी कि Geoffrey Chaucer है वो कैप्चर करना चाहता है किताब के अंदर पोइम की सूरत में, और वो स्टोरी बताना चाहता है सबकी, उस टाइम पीरियड के लोगों की भी। और इसी मीन the while जब वो ट्रैवल कर रहे होते हैं तो जो उनका गाइड होता है, जो उनको होस्ट उनको लेके जा रहा होता है, वो भी कहता है कि आप सब कर, जितने भी लोग पिलग्रिम्स जा रहे हैं सब दो दो कहानियाँ जाते हुए सुनाएं, दो दो आते हुए सुनाएं, तो हमारी जो है सफ़र आराम से कट जाएगा। वो भी Geoffrey Chaucer ने अपनी इस किताब कैंटरबरी टेल के अंदर लिखा और Prologue के अंदर उन्होंने बताया कि मैं ये करने वाला हूँ, इनकी चीज़ों को कैप्चर करने वाला हूँ। ऑथर का पूरा नाम Geoffrey Chaucer है। ओरिजिनल लैंग्वेज लैंग्वेज जो है वो मिडल इंग्लिश है, जो बहुत ज़्यादा पुराने ज़माने में डार्क एजेस में एंग्लो नॉर्मान के टाइम पीरियड में इस्तेमाल होती थी इंग्लिश, उसको ओल्ड इंग्लिश कहते हैं। फिर Geoffrey Chaucer का जो ज़माना आया इसके अंदर मिडल इंग्लिश इस्तेमाल की जाती थी और उस इसके अंदर ये इस इंग्लिश में ये था कि इस इंग्लिश के अंदर फ्रेंच का थोड़ा इन्फ्लुएंस था। और उसके बाद मॉडर्न इंग्लिश आ जाती है। मॉडर्न इंग्लिश जो यूज़ करते हैं मॉडर्न टाइम पीरियड के लोग पीरियड, जैसे आज हम लोग इंग्लिश यूज़ करते हैं वो मॉडर्न इंग्लिश है। अगर हम इस पोइम का, इस किताब का स्ट्रक्चर देखें कि कैंटरबरी टेल का और इसका जो Prologue है उसका स्ट्रक्चर क्या है, तो कपलेट की सूरत में लिखा गया है, राइमिंग कपलेट, यानी कि दो दो मिसरों का शेर है, दो मिसरों का शेर है, उसको कपलेट कहते हैं। और उसके अंदर भी स्टेंजाज आपको मिलेंगे, लेकिन स्टेंजा का कोई स्पेसिफिक पैटर्न नहीं है। अगर मीटर की बात करें तो I am pentameter use किया गया है। पेंटामीटर से मुराद यह है कि पांच सेलेबल यूज़ किए गए हैं, जिसके अंदर पांच पेयर ऑफ सेलेबल यानी कि दस सेलेबल यूज़ किए गए हैं। और जो फर्स्ट सेलेबल है वो अनस्ट्रेस है और जो दूसरा है वो स्ट्रेस। जो लोग पोइट्री के बारे में पढ़ते होंगे उन्हें इस बारे में पता होगा। अगर ईयर की बात की जाए तो 1380 से लेकर 1392 तक के टाइम पीरियड के अंदर Geoffrey Chaucer ने Prologue लिखा, कैंटरबरी टेल लिखा और 1400 तक इसको कंप्लीट करा लिया। और इसको कहा जाता है कि ये जो पोइम है उनकी ये 1400 का टाइम 1400 में मुकम्मल हुई थी, तो ये उस टाइम से मशहूर है। अगर पॉइंट ऑफ व्यू बात की जाए कि कौन लिखने वाला है तो फर्स्ट पर्सन नरेशन की गई है, यानी कि जो Prologue या कैंटरबरी टेल लिखी है वो फर्स्ट पर्सन नरेटर के तौर पे Geoffrey Chaucer ने खुद लिखी है। उनका अपना पर्सपेक्टिव, उनका अपना पॉइंट ऑफ व्यू और जो वहाँ पे ज़ायरीन पिलग्रिम्स मौजूद थे उनकी बताई हुई कहानियाँ। अगर इसका पर्पस देखें कि जन Geoffrey Chaucer ने कैंटरबरी टेल की जो पोइम है उसे लिखने से पहले Prologue क्यों लिखा, तो आप इस तरह समझ सकते हैं जैसे किताब लिखी जाती है उससे पहले उसका इंट्रोडक्शन लिखा जाता है। Same goes for this. Prologue का मतलब इंट्रोडक्शन ही है। जनरल Prologue जो है वो फ्रेमवर्क इस्टेब्लिश करता है जो कि आगे टेल्स जो Geoffrey Chaucer ने बताई हैं उनके बारे में इंट्रोडक्शन देता है। जो भी आगे किताब के अंदर होने वाला है वो सारा Prologue में बताया है Geoffrey Chaucer ने। एक बेसिकली उन्होंने इंट्रोडक्शन दिया है। उन्होंने बताया कि मिडिवल सोसाइटी जो है वो तीन सोसाइटीज़ में डिवाइडेड है। सबसे पहले क्लर्जी, नोबेल नोबेलिटी वगैरह आते हैं, फिर कॉमनर्स आते हैं और आखिर में पीसेंट आते हैं, यानी कि बिल्कुल ही गरीब लोग आते हैं। अगर इसकी समरी को देखें तो आखिर में हम समरी को डिटेल में डिस्कस करेंगे। स्टार्ट में ये दिखाया जाता है कि अप्रैल का मंथ है और एक टाबर्डिन जैसी जगह पे Geoffrey Chaucer Chaucer मौजूद हैं पिलग्रिम्स के साथ, और आगे जो फर्दर स्टोरी है वो मैं आगे डिस्क्लोज करूँगी।
नैरेटर की बात करी जाए तो Geoffrey Chaucer खुद फर्स्ट पर्सन नरेशन कर रहे हैं स्टोरी के अंदर। मेन थीम की बात की जाए तो सोशल सटायर है ये। फोर्टीन सेंचुरी के टाइम पीरियड के, के ऊपर सटायर किया है Geoffrey Chaucer ने, क्योंकि वो सोसाइटी जो थी तीन हिस्सों में डिवाइडेड थी, नोबिलिटी यानी कि एरिस्टोक्रेसी, एलिट क्लास, फिर चर्च वगैरह यानी कि जो सेकंड क्लास आती थी, और थर्ड जो पीसेंट्री थी, पीसेंट्री से मुराद ये था किसान, डॉक्टर्स वगैरह आम लोग। सबसे पहले जो थे वो खुदा के करीब बादशाह और क्वीन माने जाते थे, नाइट्स वगैरह माने जाते थे। उसके बाद चर्च के जो लोग थे वो करीब माने जाते थे, और आखिर में जो मुख्तलिफ लोग हैं डिफरेंट शोबों के, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, फार्मर्स, उनको माना जाता था। Geoffrey Chaucer ने मिडीवल टाइम पीरियड के सोशल इश्यूज़ को हाईलाइट किया, ह्यूमन इमोरलिटी को हाईलाइट किया और इसके अलावा लेक ऑफ लव को हाईलाइट किया। Geoffrey Chaucer का अगर ये Prologue देखें तो कहाँ से स्टार्ट होता है, स्टार्टिंग लाइंस क्या हैं, तो ये स्टार्टिंग लाइन है when that April with shower. ये मिडल इंग्लिश में ऑब्वियसली लिखी है। बेसिकली इसका मकसद उन्होंने यही बताया है कि जैसे ही अप्रैल का मंथ स्टार्ट होता है वो अपने साथ स्प्रिंग लेके आता है, और स्प्रिंग जो है वो फूलों के खिलने को और बर्ड की सिंगिंग को लेके आता है। Prologue को भी इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे, मतलब इसका टेक्स्ट भी डिस्कस करेंगे और साथ में आगे कैरेक्टर का टेक्स्ट भी हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। फर्स्ट करेक्टर जो Prologue के बाद सबसे पहले Geoffrey Chaucer स्टार्ट करते हैं वो elite class, top class, first class के कैरेक्टर से करते हैं जो कि नाइट है। नाइट जो है वो एक वॉरियर है, एक सोल्जर है। वहीं से टेल स्टार्ट करते हैं Geoffrey Chaucer. उसके बारे में बताते हैं कि वो कैसा क्रिश्चियन मैन है, दिखने में कैसा है, लगता कैसा है, उसकी चीज़ें कैसी कैसी हैं, and then he goes on that कि वो भी उसका बिहेवियर कैसा था, वो एक्सपीरियंस था, उसको उसको नरेट करते हैं बेसिकली। अगर ये सवाल आए कि लॉन्गेस्ट टेल कैंटरबरी के अंदर कौन सी है, तो the tale of मेलिबी जो है वो लॉन्गेस्ट टेल है। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए कि कैरेक्टर कितने हैं तो थर्टी पिलग्रिम्स हैं चौसर को मिला के। इसके बाद होस्ट और हैरी बेली मिलते हैं जो कि थर्टी टू टोटल कैरेक्टर बना देते हैं। टोटल इनकी स्ट्रेंथ कुछ लोग कहते हैं थर्टी वन है और कुछ कहते हैं थर्टी टू है, लेकिन मुझे ये लगता है कि थर्टी टू है। अभी मैं इसको भी आप कंफर्म कर लीजिएगा। अच्छा जी, कैंटरबरी टेल का एंड कैसे होता है? Geoffrey Chaucer स्टार्टिंग में जब ये लोग स्टार्ट हो रहे होते हैं, Geoffrey Chaucer लिख रहे होते हैं और आखिर में वापस आते हुए वो मर जाते हैं, तो ये टेल कभी भी कंप्लीट नहीं होती, यानी कि उनकी जो कहानी है, उनकी जो वर्क है, ये आधा अधूरा रह जाता है। और आधा अधूरा वो इस जगह पे ख़त्म होता है कि पार्टनर जो होता है वो हैरी बेली से कहता है कि तुम अपनी कहानियाँ सुनाओ क्योंकि तुम तो सबसे ज़्यादा गुनाहगार इंसान हो यहाँ पे। होस्ट को वो ये कहता है, सॉरी, तो होस्ट जो है वो उससे लड़ने लग जाता है और ये लड़ लड़ाई जो है वो नाइट इनकी सुलह करा रहा होता है। तो यहाँ पे स्टोरी, ये आखिरी बात Geoffrey Chaucer लिख रहे थे, इसके बाद वो मर गए थे। अगर राइटिंग स्टाइल की बात करें तो Geoffrey Chaucer ने कपलेट राइमिंग की सूरत में लिखा है, यानी कि दो लाइनों का शेर जो आपस में मिलते जुलते हों, यानी कि आखिरी वाला जो वर्ड होगा ना वो राइम करेगा, बेल पेल इस तरह करके।
इसके बाद सेटिंग की बात की जाए तो ये कैंटरबरी टेल की जो सेटिंग है वो बेसिकली दिखाई गई है कि सबसे पहले टावर्ड इन दिखाई जाता है, उसके बाद जो मेन जगह दिखाई जाती है वो कैंटरबरी टेल इन केंट दिखाया जाता है। एक मज़ार को विज़िट करना है, मज़ार किसका? थॉमस बेकेट का, जो कि एक शहीद है, और उनका जो लेके उनको जो जा रहा है, जो ट्रैवलर लैंडलॉर्ड है वो हैरी बेली है, और उनके साथ होस्ट भी मौजूद है। इसके बाद जो बेस्ट कैरेक्टर कैंटरबरी टेल के अंदर है, जो Geoffrey Chaucer है के अकॉर्डिंग है, वो नाइट है, क्योंकि वो एलिट क्लास से बिलोंग करता है, एडमायरेबल कैरेक्टर है, सफिशेंट है, सबकी रिस्पेक्ट करता है, गॉड भी उसकी मदद करता है, ट्रुथ है, नोबल मैन है। एक्स्ट्रा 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 बातें आगे हम डिस्कस करेंगे, या आप चैनल पे नाइट की वीडियो भी देख सकते हैं। अगर कैंटरबरी टेल में स्टोरीज़ का जिक्र किया जाए तो Geoffrey Chaucer का इरादा था कि कुल हंड्रेड स्टोरीज़ वो लिखेंगे, लेकिन लिख नहीं सके क्योंकि पहले ही मर गए। ट्वेंटी फोर स्टोरीज़ वो लिख सके हैं, यानी कि जितने भी पिलग्रिम्स हैं उन्होंने स्टोरीज़ सुनाई होंगी तो उनमें से ट्वेंटी फोर जो हैं वो वो कैप्चर कर चुके हैं, लिख चुके हैं। अगर शॉर्टेस्ट टेल का जिक्र किया जाए कैंटरबरी टेल के अंदर तो फिजिशियन की जो टेल है वो शॉर्टेस्ट टेल है। कैंटरबरी टेल क्या एक पोइम है या किताब है? कैंटरबरी टेल बेसिकली एक बहुत ही लंबी सी पोइम है जो किताब पर मुहित है, यानी कि इतनी लंबी है कि पूरी किताब बनती है, लेकिन इसके अंदर प्रोज राइटिंग भी आपको मिलती है। जो सबसे बड़ी टेल इसके अंदर मौजूद है मेलबी की, वो एक प्रोज राइटिंग में लिखी हुई है, पोइटिक में नहीं है। और एक पार्सन की जो टेल है वो भी प्रोज में है, पोइटिक में नहीं है। बाकी सब पोइट्री के अंदर कपलेट की सूरत में लिखी गई है। Prologue के अंदर क्या होता है? Prologue क्यों लिखा Geoffrey Chaucer ने? ताकि ऑडियंस को एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दी जा सके प्लॉट की, कि आगे जो उन्होंने स्टोरीज बतानी है वो थोड़ा सा उनको पहले से आइडिया दे दें कि वो आगे पढ़ने के हवाले हैं। ये जो प्लॉट लिखा, ये जो Prologue लिखा है Geoffrey Chaucer ने, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है? इस Prologue को इसलिए बताते हैं ताकि क्लास स्ट्रक्चर दिखा सकें सोसाइटी का मिडीवल इंग्लैंड के अंदर, यानी कि medieval time period fourteen century के अंदर जो स्ट्रक्चर ऑफ society है, जो कि तीन क्लासेस के अंदर डिवाइड था, जैसे कि मैंने आपको बताया नोबल्स के अंदर, फिर चर्च वाले लोग आते थे, और उसके बाद लास्ट में पीसेंट्स आते थे जो कि डॉक्टर या वर्कर्स जितने भी होते थे। तो Geoffrey Chaucer जो हैं वो बेसिकली अपने टाइम पीरियड के सटायर कर रहे हैं, सटायर कर रहे हैं, डिस्क्राइब कर रहे हैं, एग्जामिन कर रहे हैं और बता रहे हैं कि किस तरीके से सोशल ऑर्डर था, लोग कैसे काम करते थे, उनका क्रिटिसिज्म भी चल रहा है और साथ साथ ह्यूमर भी चल रहा है। अब अब चलते हैं इसी Prologue, सिर्फ Prologue जो कि 400 I think so lines हैं या 250 लाइंस हैं, उनकी समरी की तरफ चलते हैं। जैसे ही Prologue ओपन होता है, स्प्रिंग का डे बताया जाता है, यानी कि अप्रैल का मंथ बताया जाता है। नैरेटर जो है कैंटरबरी टेल का वो मौजूद है किधर? टाबर्डिन में। वहाँ पे उसने एक किराए का कमरा लिया हुआ है और वो अपना सफ़र स्टार्ट करने वाला है किसकी तरफ? कैंटरबरी की तरफ। कैंटरबरी क्यों जाना चाहता है, कैसे जाना चाहता है? एक ग्रुप ऑफ पीपल वहाँ पे मौजूद हैं जिनको पिलग्रिम्स कहा जा रहा है, वो कैंटरबरी जाना चाहते हैं। आप कैंटरबरी क्यों जाना चाहते हैं, वो सफ़र क्यों इख्तियार करना चाहते हैं? ताकि वो ब्लेसिंग ले सकें, रहमत ले सकें। किसकी? एक शहीद की जिसका नाम है थॉमस थॉमस बेकेट, जो कि क्रिश्चियनिटी के अंदर एक शहीद है।
और ये सब अपने आप को ज़ायरीन कह रहे हैं और अपनी डेस्टिनेशन पे जाना चाहते हैं। और साथ ही Geoffrey Chaucer इनके मिल जाता है। Geoffrey Chaucer इनके साथ मिल जाता है और ये तय करता है कि वो सारी कहानी जो भी उसके साथ रास्ते में होगा वो लिखता जाएगा। आजकल जैसे लोग डेली व्लॉगिंग करते हैं ना, Geoffrey Chaucer जो हैं उस टाइम पे व्लॉगिंग कर रहे हैं और व्लॉगिंग वो राइटिंग की सूरत में कर रहे हैं। अब जो होस्ट मौजूद है और हैरी बेली हैं, ये सारे जो हैं एक आइडिया के साथ अकर होते हैं और वो कहते हैं कि भाई क्यों ना ऐसा किया जाए। होस्ट ये कहता है कि कैंटरबरी तो हमने जाना ही है, हम अपना सफ़र इस तरह तय करें कि जितने भी ज़ायरीन हमारे साथ मौजूद हैं वो दो कहानियाँ जाते हुए दो कहानियाँ आते हुए सुनाएं ताकि हमारा सफ़र कट जाए। और आखिर में हम डिसाइड करेंगे, यानी कि मैं होस्ट डिसाइड करूँगा कि सबसे अच्छी कहानी किसने सुनाई है, उसको हम सब मिलके खाने की एक दावत देंगे जिस पे सब एग्री हो जाते हैं और सब अपने सामान बांध लेते हैं कि कैंटरबरी के रास्ते में हम कहानियाँ सुनाते जाएंगे। ये समरी थी इस Prologue की। और जब इसी Prologue को हम Analysis करते हैं तो ओपनिंग लाइन से हमें पता लगता है कि Geoffrey Chaucer physical setting बताना चाह रहे हैं canterbury tale की, और यानी कि किताब की बताना चाह रहे हैं। उसके अंदर जगह भी कैंटरबरी ही वो विज़िट करने वाले हैं और क्यों किसको विज़िट करने वाले हैं सारा बताया हुआ। उनका प्रोग्राम जो है वो ये बताने का है कि वो किस तरीके से आगे स्टोरीज़ लिखेंगे और स्टोरी के इंट्रोडक्शन देने के लिए Prologue के अंदर वो बताते हैं कि कितने लोग उनके साथ जा रहे हैं और कौन सी society, English society के जा रहे हैं, उनको डिपिक्ट करना, उनको पोर्ट्रे करना। उसके बाद वो सोसाइटी के बारे में बताना चाहते हैं कि सोसाइटी कितने रैंक्स में डिवाइडेड है और रैंक्स किस तरीके से हैं। जैसे कि नोबिलिटी पहले रैंक के ऊपर है जिसके अंदर नाइट आ जाता है, स्क्वायर आ जाता है, फिर सेकंड ग्रुप आता है जिसमें जिसमें प्रेयर्स आती है, मॉन्ग आती है, फ्रायर आता है, ये चर्च के हैं। और फिर लोअर क्लास आती है जिसके अंदर बैगर्स हैं, डॉक्टर्स हैं और मुख्तलिफ लोग हैं, वो नोबल नहीं हैं और ना ही वो चर्च से रिलेटेड हैं, वो जनरल कॉमन पीपल हैं। इसके बाद भी Geoffrey Chaucer फर्दर इसी Prologue के अंदर बताते हैं कि वो वेल्थ वाइज, कमर्शियल वाइज लोगों को डिवाइड करते हैं ग्रुप्स के अंदर। जैसे कि वो एक ग्रुप बनाते हैं जिसमें वो मर्चेंट को डालते हैं, मर्चेंट के साथ उन्होंने लायर यानी कि सार्जेंट, लॉ ऑफ सार्जेंट को डाला हुआ है, फिर क्लर्क को भी उसके साथ उसी ग्रुप के अंदर डाल देते हैं। फर्दर वो बताते हैं कि ये लोग कैसे कैसे थे। इनकी सेपरेट वीडियो जो है मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगी। इसके अलावा वो और ग्रुप्स बनाते हैं। एक ग्रुप वो बनाते हैं जिसमें वो पार्सन और प्लोमैन को मिलाते हैं, फिर एक लास्ट ग्रुप वो बनाते हैं जिसमें वो उन लोगों को मिलाते हैं जिनको वो मुख्तलिफ ज़ाविये से देखते हैं। इस Prologue के अंदर आपको छः ग्रुप मिलेंगे, छः मुख्तलिफ़ लोगों के ग्रुप और छः मुख्तलिफ़ लोगों की नेचर्स मिलेगी। Geoffrey Chaucer का अपना ही स्टाइल था चीज़ें लिखने का। उम्मीद है कि आपको ये जो Prologue है ना ये समझ आ गया होगा। इसका जो टेक्स्ट है अगर आप उसे पढ़ेंगे तो यही चीज़ जो मैंने आपको वीडियो में बताई है, यही Analysis आपका निकलेगा, डिटेल के अंदर निकलेगा। अगर आपको वीडियो समझ आ गई है तो काइंडली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करिएगा। अगली वीडियो तक के लिए ख्याल रखें।